हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब होपसो सब अच्छ होंगे तो आज करते हैं एक नए प्रोजेक्ट के शुरुआत जिसके लिए मैंने ली हैं रुआफजा की बोटल ये मैंने चार अपने इकठी कर ली थी और एक पे तो मैंने कलर भी किया हुआ था तो अब मैं इनको करने वा पर है इसको हम उतार लेंगे ये मैंने पहले से एक का उतारा हुआ था उसके बाद हम करेंगे इस पे कलर आप अपनी चॉइस के कोडिंग कोई भी कलर कर सकते हैं इस डिपेंड ऑन यू टोटली आपको जो कलर अच्छा लगता है आप वो कलर कर सकते हैं मैंने इस पे किया ह blue color और उसके बाद color करने के बाद अब हम एक cardboard लेंगे और उसको अपनी bottle की shape के according हम उनको cut कर लेंगे अगर आप चाहें तो उनको अलग अलग भी use कर सकते हैं लेकिन मैं सबको एक साथ use करने वाली हूँ तो इस पे मैं एक glue gun की help से इसको इस पे stick कर लोंगी तो यह देखिए यह हो गया है stick और stick होने के बाद अब हम use करेंगे एक lace तो यह इस पे एक है जो stick हो जाती है अपने आप तो मैंने पहले try किया था कि मैं इसको as it is यहाँ पे place करूँ लेकिन यह बार-बार इससे निकल रही थी जो इसका adhesive था वो बार-बार इससे उतर रहा था तो उसके लिए मैंने use किया है अब एक favicol का use किया है तो आप देखिए यह बार-बार यहां से उतर रही है और मैं try कर रही थी कि यह मतलब कि stick हो जाए लेकिन यह stick नहीं हो रही थी तो यह बार-बार अपने place से हट जाती थी तो बार-बार यह हट रही थी तो इसके लिए मैंने use किया है favicol का एक छोटी सी layer मैं इस पे bottle पे लगा लूँगी और अपनी जो यह लेस है इसको उसके place कर लूँगी तो यही same मैं ऐसे ही नीचे इस पे stick कर लूँगी तो हमारा project है done आप इसको multipurpose सब्सक्राइब कर सकते हैं आप इस प्सक्राइब कर सकते हैं और ड्रेसिंग टेबल पर भी इसको यूज़ कर सकते हैं its your choice तो देखिए मैं आपको कुछ example दिखा रही हूं कि हम इसको कैसे use कर सकते हैं अगर आप मेरे channel पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ये बिल्कुल फ्री है और बेल बटन को प्रेस कीजिए जिससे मेरी हर एक न्यू जो वीडियो है उसका नॉटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा तो थेंक्स फ्रेंड्स फॉर वाचिंग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में